अरिश्यरनम श्री गिरी राज गोबरधन के परम पुनीत अस्थल महारास अस्थल चंद्र सरोवर के पावन तट पर अवस्थित शिम्द बल्भाwn चारि महा प्रहुजी की बैठक, स्री गुशाई विठल नाजी की बैठक स्री गुशाई गोकुलनाजी की बैठक, एवं प्रतम तिलुकायत स्री दावुजी महाराज की बैठक स्री गुशाई जी की प्रियोग की बैठक के सानिध्य में ही पुष्टी मार्ग के महान सिद्ध भक्त कवी महा कवी उद्धव जी के स्वरूप पुष्टी मार्ग के जहाज स्री सूरदासी महाराज की वही पावन सूर कुटी है जिसमें 73 वर्ष विराजमान रहकर महा कवी सूरदासी ने सूललित पदों के माध्यम से अपने श्याम को रिजाया सूरिश्याम गोशाला का विश्त्रत परिशर रासिस्वरी पूज्या गो माता की सनिधी परासोली ग्राम निवासी गोवर्धन निवासी सभी ब्रिश साहत्य परिशत नियास के सुप्रतिष्ठित महा कवी ब्रजवासी सभी को हम सादर सूरदासी की पावज जेनती के अवसर पर जैस्री कृष्ण जैस्री राधे निवेदन करते हुए सादर जै गोमाता जै गोपाल जैस्री सूर्श्याम निवेदित करते हैं यद्यपी इस समय हम वरंदावन मलूपीठ स्थान में ही निवास कर रहे हैं लेकिन वरतमान समय की विकट परस्थिती को देखते हुए सरकारी निर्देशों का अत्यन्त आधर पुरुवक पालन करते हुए याता यात बंद है किन्तु फिर भी हमारा मन हमारी मानसिक उपस्थिती हमारी भावमय उपस्थिती बैशाक शुक्ल पंचमी सूर जेन्ती के महान पर्व पर आप सब लोगों के मध्य स्री सूर कुटी की सन्निधी में ही है हमारा बहुत मन था कि हम उपस्थित होते लेकिन चाह कर भी हम प्रत्यक्ष उपस्थिती नहीं दे पा रहे हैं हमारी भावमय उपस्थिती स्री सूर दाशी के चरणों में स्वीकार की जाए स्री गिरीराजी को प्रणाम स्री चंदर सरोवर को प्रणाम स्री शूर श्याम गोष्ट को प्रणाम रासेश्वरी पुज्या गोमाता को प्रणाम शिमन महाप्रहुजी श्री गुशाईंजी श्री सूरदास्ची अश्च सखाउं को प्रणाम पुज बावा स्री ठाकुरदास्ची महराज को प्रणाम एवं सभी संतों को ब्रजवासियों को साधर दंडवत प्रणाम श्री सूर्दाशी की जहनती के अवसर पर कुछ पंक्तियां हैं सूर्दाशी के संबन्ध में पहले सूर्दाशी में निवेदित भी की जा चुकी है पुनहा वही बागपुष्प स्री सूर्दाशी के चरणों में समर्पित करते हैं शिश्य गुरु ब्रहस्पति के सखा स्याम सुन्दर के ज्यानिन सिर्म और ब्रिश्नि बंस के प्रधान है ज्यान ही को जाने प्रेम मोह करी माने प्रेम रस विज्यान हित उद्धव पठाए हैं नंद यशुदा को प्रेम गो गोप गोपी प्रेम अनुभव करी उद्धो प्रेमी रसिक कहाए हैं राधा को भ्रमर गीत सुनके उनमत भे ब्रज बसी छे मास रज अंग लपटाए हैं गोपिन की चरण रेणू कैसे हूँ प्राप्त होए लता गुल्म अउशद इबनि ब्रज बास मांगयो है प्रेम चटसार ब्रज आचारिया गोपी गण साधु शिश्य उद्धव जन्म सफल सफल बनाये हैं ग्यानी सखा को प्रेमा चारे रूप दरसन कर हिय हुलसाए स्याम हरदैसों लगायो है आग्या दई तुमने जो प्राप्त कियो ब्रज माही बाकूं ब्रज भासा में गाये लगे जग सुखदाई है आग्या हरी पाए वेही महा कभी सूर्भे स्री बल्लभ पद पाए पुष्टी बेडा बनी राजे हैं महा रास थल परा सौली शसी सरवर तट सूर कुटी ब्राज पद स्याम कू सुनाए ये पाँच छंद रूप पुष्प स्री महा कभी सूर्दाशी के चरणों में समर्पित हैं कभी कुल गुरु काली दास कभी कुल गुरु सूर्दास देव भासा काली दास ब्रज भासी सूर भयो है अलंकार चंदरस सूर पाक्रतार्थ भय सरस ब्रज भासा सूर पाय धन्य भई है ब्रज रस गाय सूर काव्यकला धन्य भई सूर कुटी धन्य परासोली धन्य भई है माधव सित पाक धन्य पंचमी तिथी हू धन्य स्री बल्लभ गुरु धन्य धन्य सूर दास भयो है श्री सूर जयंती आज पर आस ओली धन्य भई प्रमुदत हरी Haridas Acaraj सवे अविद्यान स्ट भई प्रमुदत हरी Haridas Acaraj सवे अविद्यान स्ट भई श्री बल्लब पद पाय धन्य भै, श्री हरी लीला प्रगट भै, नेत्र हीन हू नेत्र बान भै, बिन दर्सन आखें ब्यर्द भै बर्सति हत्तर सूर कुटी बसी, काब्य कला निधी प्रगट भै, सूर श्याम को गोष्ठ मनोहर उत्सव रहे मनाई, सिवर जेंती आज परासोली धन्य भै, चंद्र सरोवर सूर महोत्सव कवियन को समुदाई, काब्य मै कुशुमान्जली अर्पित बावा के चरनाई, स्री सूर्य जेंती आज, सूर कुटी परासोली धन्य भै, बार श्री शूर्य श्याम गोष्ठ लजो बार्शिक बत्री का प्रकासित करती है, उसमें समस्या पूर्ती रखी गई है, यद्यपी हमें लिखने का कोई रश्चंद का ग्यान तो बिल्कुल है ही नहीं, तुकुबंदी मात्र है, पर गया की भलाई ते भलाई होए देश की, ये समस्या पूर्ती की पंक्ती रखी गई है, हमारे स्री गोपाल जी जो स्रीमत भागवत के बहुत अच्छे व्याख्याता भी हैं, और समर्पित ब्रसहत्य परिशत के कवी हैं, सूर्ष्याम गोश्ट के गोश्यवक भी हैं, और बड़े कवी भी हैं, ऐसे हमारे गोप जी ने हमको न्रदेशित किया था, तो तुक बंदी है, चंद तो ठीक है नहीं, हमको पहले से ही पता है, गया की भलाई ते भलाई होए देश की, विप्रन को भलो होए बेदशास्त्र पढवे सों, छत्रिन को भलो होए निर्वल बचाये सों, बैश्यन को भलो गवद्विज साधु सेवन सों, गया की भलाई ते भलाई होए देश की, नारी को भलो पतिवृत के किये सों होए नर की भलाई पर नारी त्याग किये सों पुत्रन को भलो मात पिता सुच सेवा किये गईया की भलाई थे भलाई होए देश की शिश्यन की भलाई संत सद्गुरु की सेवा किये गुरुन की भलाई भगवत प्राप्ति के कराये सों साधुन को भलो साधुन की भलाई सब तजके भजनसों होए गया की भलाई ते भलाई होए देश की गयान की सेवाते सिद्ध सब मनुरत होए गब्य के ही सेवनसों चित शुद्धी होए है चारों पुरुशार्थ गव सेवासों पूर्ण होएं गईया की भलाई थे भलाई होए देश की सूरदाशी के चरणों में शूर जेन्ती के पावन अवसर पर हम बारंबार शाष्टांग दंडवत प्रणाम निवेदन करते हैं स्री सूरदाशी को बार-बार प्रणाम करते हैं साथ ही एक बात और कहने का मन है इस समय जो बैस्विक महामारी का संकट देश ही नहीं पूरे विश्वपर है उस भीशन संकट के काल में सासन का संपूर्ण सहयों करते हुए हमें लोकडाउन का इमानदारी से निष्ठा पूर्वक पालन करना चाहिए अपने घरों में रहकर के ही उत्सव महुत्सव मनाने चाहिए भजन साधन करने चाहिए और इस प्रत्कूल परस्थिती में भी भगवान की कृपा का अनुभव करके इसे अनुभव करते हुए यह समझना चाहिए कि भगवान ने अच्चनत करुणा पूर्वक एकांत भजन साधन स्वाध्याइ चिंतन का ध्यान का स्मरन का मंगल में अवसर हमें प्रदान किया है यह अवसर का लाव लेते हुए इस अवसर का लाव लेते हुए अपने एक एक शण का उत्तम उत्तम उप्योग करना चाहिए और प्रायह लोगों का भाव होता है कि हम से वो बात करें पर फोन दास रखता नहीं है और फोन में बात करने का भ्यास भी नहीं है प्रायह फोन में बात नहीं ही हो पाती है इसलिए जो कोई भी आवश्यक सूचना है वो आपको वेबसाइट के माध्यम से और मलुक पीठ कारेले के माध्यम से प्राप्त होती रहती ही है तो आप सब के लिए खुब-खुब मंगल कामना, खुब-खुब शुब कामना और श्री ठाकुर जी की और से, मलुक दासी की और से, श्रीधाम ब्रंदावन की और से, बिहारी जी, अमना जी, गिराजी सब कवमाता, सबसंत सब की और से, सदा सरवदा के लिए खुब-खुब आशिरवाद, जैश्री सिताराम